हम सभी हिंदुस्तानियों के लिए मंगलवार का दिन ऐतिहासिक दिन रहा, जिसे स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा, क्योंकि मंगलवार को संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को समाप्त करने का प्रस्ताव संसद में भी पारित हो गया है। इस दौरान गृह मंत्री Amit shah ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि Pakistan के कब्जे वाला कश्मीर यानी पीओके और अक्साई चीन सहित संपूर्ण जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है और इसके लिए हम जान भी दे देंगे।
मैं मैं स्पष्ट करता हूं,
आप बैठे बैठे मत बोलिए। माननीय मंत्री जी प्लीज।
मैं जब jammu and kashmir बोलता हूं
मान्य सदस्य।
इसलिए एग्रेसिव हूं कि jammu and kashmir के पीओके को आप भारत का हिस्सा नहीं मानते हो क्या? एग्रेसिव ना हो, जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप? एग्रेसिव होने की क्या बात कर रहे हो? जान दे देंगे इसके लिए।
तो बता दें आपको कि अक्साई चिन आखिर है क्या। अक्साई चिन कुल जम्मू कश्मीर का पंद्रह फीसदी हिस्सा है, जिस पर अवैध रूप से चीन ने कब्जा किया हुआ है और चीन हमेशा दावा करता है कि अक्साई चिन स्वायत्त क्षेत्र है। अक्साई चिन समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित सॉल्ट फ्लैट का एक विशाल रेगिस्तान है, जिसका क्षेत्रफल करीब सैंतीस हजार दो सौ चौवालीस स्क्वायर किलोमीटर है। जम्मू और कश्मीर राज्य के उत्तर पूर्वी हिस्से का ये इतना बड़ा क्षेत्र 1950 से चीन के कब्जे में है, जिसे चीन बकायदा कारगिल जिले का हिस्सा बताता है, जो पूरी तरह से गलत है। इसके अलावा पीओके यानी पाक अधिकृत कश्मीर पर Pakistan का 1947 से ही कब्जा जमा हुआ है, जिसे अब वो आजाद कश्मीर कहता है, लेकिन वो खुद इस पर शासन करता है। ये हिस्सा कुल जम्मू कश्मीर का तीस फीसदी है, जिसमें कश्मीरी मूल से ज्यादा पंजाब के नागरिक रहते हैं। अठहत्तर हजार एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर में फैले इस क्षेत्र में लगभग चार लाख पैंतालीस हजार तीन सौ छियासठ जनसंख्या रहती है। और अब जब से जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल पारित हुआ है, Pakistan की नींद उड़ गई है और अपनी बौखलाहट में पाक के एक मंत्री ने युद्ध की बात तक कर डाली है। और Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान अभी भी राग अलाप रहे हैं कि कश्मीर के मसले को वो संयुक्त राष्ट्र में ले जाएँगे, पर सच यही है कि संयुक्त राष्ट्र हो या अमेरिका, कोई भी अब इस मसले पर कुछ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि मोदी सरकार ने बहत्तर साल पुरानी इस ऐतिहासिक भूल को धारा 370 हटाकर ठीक कर दिया है और अब जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग बन चुका है। और Amit shah के अनुसार जब वो जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो पीओके और अक्साई चीन की बात भी करते हैं और यही वजह है कि Pakistan की हवा टाइट है। पाक जानता है कि अब पीओके के द्वारा वो जम्मू कश्मीर में अलगाववादियों को बहका नहीं पाएगा। उधर चीन के भी हौसले पस्त हैं, क्योंकि चीन भी जानता है कि मोदी ज्यादा दिनों तक अक्साई चीन को चीन के पास नहीं रहने देंगे, क्योंकि अब देश के गृह मंत्री संसद में बार-बार अक्साई चीन की बात करते हों तो उसका बड़ा अर्थ निकलता है और यही वजह भी है कि चीन पर अब दबाव बढ़ गया है। और अब बात उन तीनों परिवारों की जिनका राज रहा जम्मू कश्मीर में, जिसके बारे में Amit shah ने संसद में कई बार जिक्र भी किया। आपको बता दें कि ये तीन परिवार हैं अब्दुल्ला, मुफ्ती और लोन के, जिन्होंने हमेशा घाटी के लोगों का भला नहीं सोचा, बस भ्रष्टाचार करते रहे और अपनी जेबें भरते रहे। लेकिन कहते हैं ना कि बुरे का अंत जरूर होता है, तो बुराई पर अच्छाई की जीत आखिर हो ही गई और अब निसंदेह सब अच्छा ही होगा और बुराई का मुंह जरूर काला होगा। और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए News nasha की वेबसाइट पर जाएं, आपको टाइप करना होगा सिर्फ News nasha.